अपने प्रश्णों का उत्तर जानने के लिए अभी जोतिश समाधान चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन जरूर दबाएं अधिक जानकारी के लिए आपकी कुंडली आप को डाउनलोड करें धन्यवाद आज आपके समक्ष वित्वन रासी वालों के लिए साप्ताहिक रासी भविष्ट दिनांग 18-24 अप्रेल के मद्ध आने वाले गोचर ग्रहों का क्या प्रभाव रहेगा दर्शाने जा रहा है वित्वन रासी के स्वामी होते हैं बुद्ध आपके लिए भौती मंगर मैं ब्यापार में बड़े से बड़ा दाभ होने का संकेद दे रहे हैं। जो अनायास नए व्यापार का स्रजन होगा और उद्यूख धंदे के साथ साथ मैं आपके जो नभीन प्रकार से नएने व्योषायद खुरेंगे और उसमें आपको लावानित होने का संयूग भी बनने वारा है आपका व्योषार सब व्योगों से विलकुल रचनात्मक रहेगा और निग्रन साहिता का व्योषार रहेगा और आपकी बाणी में एक दम जह सो भासा बदल जाएगी आपकी बाणी में एक ओजस्चिता आएगी व्योषारी बुद्धी बनेगी क्योंकि व्यापार से, व्यापार किस से चलता है, पहले बाणी से चलता है, बाणी अगर अच्छी आपकी है, तो आपका व्योहार सुद रहेगा, जो व्योहार अच्छा सुद रहता है, तो व्यापार सुद रहेगा, एक दूसरे के पूरक हैं, हम लोग समझते को उसका व्य भाने के लिए बानी का सुधन्ना आपसर होता है. तो इस सप्ता है आपका व्योहार, ब्यापार और बानी सब सुधन्ने की इस्तिकी निव्वित हो रही है. शुक्रदेव जो है, वो शुक्रदेव भी आपके एकादस इसल्वलावम, एकादस भाव में चाद रहे हैं. और आपके प्रेम संबंधों में प्रगारता बढ़ेगी, जहां आपके प्रेम संबंध चल रहे हैं, वो भिगिटन जो चल रहे हैं, वो प्रेम बढ़ जाएंगे. साथ-साथ में आपके जहसो बस्त्र का लाव होगा, अलंकारों का लाव होगा, होतिक सुक्षाथनों का लाव होगा, यानि लाव का मतलब है, शुक्र से संबंधित जो बस्त्र में उनसे लाव होना, और आपके विवाय नहीं हो जाए है, तो इस संबंध से हो जाएगा, इ किरकार से आपका सुक्र बखता रहे हैं, शूरी देव यहां पर एकार रस्में बैठे हुए हैं, वो भी बहुत उत्तम फ़क देने वाले हैं, शूरी देव ज्यासरों गवर्लमेंट के संबंदित जो रुके हुए कारियां भी कोर्ट है, मुकद्मा है, पेशी है, अवरोद ह हो रहा है, इस महिनें की सब्ताय में आपको साकार सिद्ध हो जाएगा, और आपकी विजयत्राप्त होगी, अगर ओट मुकद्मा का जो अंतिम रूप चल रहा है, तो आपकी विजयत्राप्त होगी, जो गवर्लमेंट की परिच्छाएं दे रहे हैं, उनके लिए सभग्द जो अपना फक्स दखा रहे हैं, गुरुदेव जो अच्ट में चल रहा है, अच्ट में मरणद द्रभम यैनि गुरुदेव ना बहुक्रीजा में नौ 게 भाग्य व्रद्धिच्चा है, यानि भाग्य के अंदर 1 эт Praag describes the Guru. जो in making the most pictures on सा बुर्लमें दॉप्त हो बहुत परि आपके व्यक्तित्त में सुधार करेंगे, आपकी भावसा सहली बाणी आध्यात्मी छेट में बदलाव आ जाएगा, संतान जीवन के लिए बहुत उत्तम प्रसंसा के योग होंगे, आप जो पढ़ाई करने वादे इस्टूडेंट है उनके भाद्व्रती के साथ में, वो उन करा से ये भुर्देव आपका इस सब्तार में बहुत ही अच्छा कारी कराने वाले हैं, और अब सनी देव जो धाया चल रहे हैं, आथ में सनी होने के कारण, आपके पिता का स्वास में थोड़ी गड़बड़ी पेदा कर रहे हैं, साथ साथ में आपके कर्म छेत्र में जो बहुत हानी कारण चल रहे हैं, साथ साथ में आपके अपव्वे की इस्तिती भी निर्मित होगी, और खास करके धन कुचुम परिबार में असांती बढ़ेगी, बिगड़न की इस्तिती होगी, धन से संबंदित कुबा में अगला अलगा हो सकता है, और आपके बाड़ी में क्लोज की मात्रा बढ़ेगी, आप ज्यूंत बोलने की आदत ज्यादा बन सकती है, इस प्रकार से आपको वाणी में सेन्यम रखना चाहिए, इस सब्ता है मैं क्योंकि इस सब्ता है आपके लिए सनी की दिख्टी से ठीक नहीं है, साथ साथ में आपके जो अच्टम जब चल के लिए और आपके प्रेम संबंधों में जो प्रिगाड़ चाती वो समाप्त कर सकते हैं, अभी एक गुरु जो है तो प्रेम संबंधों को मुदर बना रहे हैं और सनीद्यों उनको बिगटन कर रहे हैं, दोनों इस सिति में की सिति क्या बनती है, एक ग्रह उसका साधक है तो दूसरा बाधक है, तो इस परिशिति में क्या होगा, उसका साधक का काम भी होगा पूरा और बाधक का भी काम पूरा होगा, जैसे अब साधक बाधक क्या है कि जैसे आपको जाब तो मिल जाएगा, जाब तो आपको साधना के कारण मिल जाएगा, लेकि बाधक क्या नुक्सान करनें वाले हैं, अचनक आपको भैर देने वाले हैं, अचनक पीड़ा ने वाले हैं तो आपको पुलिस केश वगेरा अगर चल रहा है, तो उसे जदा साउधान रहना है, बिवाद नहीं करना, अन्य सा कारत नह हो सकता है, इसलिए साउधान आपको रहना है, वारमा राभू हानिका रखाए। और मंगन देव जो आपकी रासी पर ही चल रहे हैं, आपकी रासी पर मंगन रहे हैं, तो आप पूट नीची से कुछ कारी करेंगे, उसमें भारी सफ़क्ता मिनेगी, क्योंकि आपकी रासी पर ही मंगन चल रहे हैं, आपका जैसो उदारता ज्यादा बढ़ जाएगी, आपकी कर्म करने की बहुत ज्यादा प्रम दिख्या होगी। उदारता के साथ आप हैलफुन माइंड हो जाएंगे। दूसरों के सहयोग करने में आगे रहेंगे। और ज्यातों निर्भीक और साइस होंगे। आपका स्ट्रॉंग बिल्पाबर हो गया इस सब्सक्ता है। उससे बड़े-बड़े कारी आपके सब्सक्र हो सकते हैं। बहाई से मजवत संबंद बन जाएंगे। रत् विकार के अज़ दूर हो ककती है। इस प्रकारे-उससे會 आपका अच्छाकारी तरा में वालै है। और मंगर्द यूट की सात मैं भूद्व, पूद्व , शुक्त यूझटा चंद्र यूट कि श्वतिक्ति क्या है ? ऐस समय चोंचड़र रहे हैं , वह कुंबलाथी रहे हैं और कुम्द रासि के होने पे कारण, आप ति जिनांग सर्था को बहुत ही अच्छा भाग बृत्धी के लिए साहख बनेंगे, अचानक भाग का विकास होगा, अचानक कुछ व्यक्ति आप से मिलेगा, कुछ संत रामपन और कुछ व्यक्ति आप से मिलेगा, उसके मध्यम से प्रिकास होगा, धार में कारियों मन लेगा, तीरस्यात्रा का प्रसंद बनेगा, और आध्यात्य छेत्र में बहुत ही अच्छी प्रसंद्रा होगी, अचानक भागवड़ी का भी समय आपको है, दिनांग 18 को, और 1920 तारीक को जो है सो दसमे कर्म इप्षितम, दसम चंद्रमा ह झाहोने से आपके कर्व चहत्र की प्रसंद्रा होगी, जो भी कारी करेंगे, उसमें सफ्वॉता मिलेगी, जो प्रसंद्रा करेंगे, और प्रसंद्रा करेंगे, आपको अचानक कहीं से लाव हो जाए, बस्तु का लाव हो, पैसे का लाव हो, यक्तित्तु का लाव हो, मान सम्मान का लाव हो, लाव के वन हम पैसे से अंकर करते हैं वो गलत है, लाव की परिभासा जो है, जिस चीज में हमको संतोस होता है, जिसमें हमको आनद की अनभूती ह वो लाव की मात्रा ही समझना चाहिए, पैसा बनाई एक नहीं मिलता हो, लेकिन हमको अगर संतोस है, तो उसको लाव की स्रेड़ी में ही माना जाता है, इस प्रकार चोवीस पर, तेवीस और चोवीस तारीक को, तो क्या होगा, ज्वाद से हानी ले बिचव, आप हानी कर समय है थोड़ से समर करके आप खर्ट करना अचानक अपव्य होगा, धन हानी होगी, बस्तु की हानी हो चकती है, ब्रक्तित्त की हानी हो चकती है, आपका मान सम्मान में भी छोट चपेट पहुँचती है, ये सब हानी का ही स्रेड़ी में माना जाता है, इस प्रकार से पूरा मंग वह सबें आपका पूरे सकता है तो आपकी देने बारा है इनी मंगर कामनाओं के साथ भायों तबसर प्रश्णों का उत्तर जानने के लिए अभी जोतिश समाधान चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइक ऑन जरूर दबाएं अधिक जानकारी के लिए आपकी कुंडली आप को डाउनलोड करें धन्यवाद